नमस्कार मित्रों, मेरे वीडियो में आपका सभी का स्वागत है। भगवान से कामना करता हूँ आप लोग स्वस्थ हों, प्रसन्न हों, व्यस्त हों। इस समय मैं अपने खेत पर हूँ। हमारे पड़ोसी के यहाँ आज मटर की बुवाई का कार्यक्रम है, क्योंकि भगवान सूर्यदेव की बहुत दिनों के बाद कृपा हुई है। और हाँ, मैं आपको बताना भूल गया, मैं आपको एक खुशखबरी भी बताऊंगा लास्ट में। तो मित्रों चलिए उनके खेत पर चलते हैं, आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमारे मित्र अर्जुन सिंह जी हैं। यह बहुत ही प्रगतिशील किसान हैं और बहुत ही सीमित साधनों में बहुत ही अच्छे ढंग से खेती करते हैं। देखिए ये मटर की बुवाई के लिए बीज तैयार कर रहे हैं। हम लोग यहाँ पर 25 किलो का प्रति बीघा में बहते बोते हैं। आप ये मान के चलिए कि लगभग 60 किलो एक एकड़ में, और डीएपी की मात्रा बहुत कम ही डालते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं लगभग ये तीन कुंटल बीज है और इसमें हमने मात्र एक बोरी डीएपी डाली हुई है, जो कि एक नाम मात्र में है। आप देख सकते हैं। और इनका उत्पादन पिछले वर्ष भी साढ़े चार और पाँच कुंटल के बीच में रहा था। इस साल अब देखिए भगवान की कैसी कृपा होती है।
क्यों क्योंकि किसान चाहे जितनी मेहनत कर ले, पर है तो वह भगवान पर ही आश्रित।
अभी
उसके हाथ में कुछ भी नहीं है। वह समय पर खाद, पानी और बीज ही दे सकता है। और लगभग आज के युग में चालीस परसेंट के आसपास खर्च आ जाता है। और उसके बाद भी किसान का उस पर कोई बल नहीं है कि वह अपने मन का उत्पादन ले सके या अपने मन के रेट तय कर सके। जबकि आप देख रहे हैं यहाँ पर कितनी अधिक मेहनत होती है। कोई भी आदमी ये देख कर के अपने आप अंदाज लगा सकता है कि किसान का जीवन कितना कठिन है, लेकिन किसान को अपने फसलों के रेट तय करने का अधिकार नहीं है। और किसान के पास में आर्थिक अभाव इतना है कि वह अपनी फसल को रोक नहीं सकता है, उसको तत्काल बेचना पड़ता है, जिससे उसको कभी अच्छे रेट नहीं मिल पाते हैं। साथियों, अभी मैंने आपसे शुरुआत में कहा था कि मुझे आपको एक अपनी गुड न्यूज़ बताना है, तो आज मुझे यूट्यूब का हैंडल मिला हुआ है।
तो मैं अत्यधिक प्रसन्न हूँ। ये देखिए, अब ये बीज ये ट्रैक्टर में भर के सीड ड्रिल में भर दिया गया है और अब बुवाई प्रारंभ कर दी गई है।
बीज
देखिए, अभी इस ट्रैक्टर के पीछे पीछे एक व्यक्ति को चलना पड़ता है जब तक कि पूरी बुवाई ना हो जाए। घंटे भर हो, दो घंटे हो, जितनी भी देर बुवाई चलेगी तो ये पीछे ही रहेंगे। धन्यवाद मित्रों, आप लोगों ने मेरे इस वीडियो को देखा। आप सभी का हृदय तल से धन्यवाद है। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को।